आपका हार्दिक स्वागत है आज हैं हम रकाव गंज रोड गुर्दुवारा गुर्दुवारा रकाव गंज रोड बारे नंबर यहां बहुजन समाज पार्टी का कार्याल है और आज यहां पर बहुत तादात के अंदर बहुजन समाज से सम्मंद रखने वाले लोग बहुजन समाज की पीडा को समझने वाले लोग बावा साव की आईडिलोजी को समझने वाले लोग यहां बहुत तादात के अंदर ताता लगा हुआ है वो ताता क्यों लगा हुआ है आईए हम अंदर चलकर पता करते हैं कि और जो ये बहुजन समाज पाइटी का जो कार्याल है एक विशाल कार्याल है यहाई जो आप मैं देखाने जा रहा हूं इस बोड को इस बोड भी लिखा है मानवर सिरिकांसी राम जी के परिनिर्वार दिवस के मौके पर भारत में इनक समूचे अनुवाई अपने अपार्व बिनर संद्धान जली अर्पित कर रहे हैं एक तरफ मानवर कांसी राम साब का फोटो है दूसरी तरफ बहुजन समाज पाइटी की लीडर बहुजन समाज पाइटी की अध्श बैनकुमारी मयावती जी का फोटो है आई आगे हम चलत करेंगी पूरा बीएसबी के जनम दाता वे संस्तापक वे बहुजन समाज के प्रेना स्रोत मानवर कांसी राम जी के परिणिर्वान दिवस है आज 9 अक्टूवर है और आज मानवर कांसी राम साब के परिणिर्वान दिवस को मनाया जा रहा है आई अंदर हम एंट्री करते और जो बहुत तादाथ के अंदर जो अवाम आयु है जन्ता आयुesian के पूरा जीवन वहुजंद समाझ को दिया आगे हम जब चलते हैं तो हम देखते हैं कि एक बिशाल इस्टेशू जो मानने वर कांसी राम ताभ एक सांत अवस्ता के अंदर बैठे हुए हैं और फूलों की माला है क्योंकि आज स्रिद्णानजली शमार हुआ है यह जो आप फुआरा देख रहे हैं यह फुआरा चला है और फुआरे पे एक स्पूस सब बनाया हुआ है इसके अंदर हाती के वो जो सून्ड से पानी बैटा हुआ और सून्ड में से फुआरा निकलते कि आपको फोटो दिखा रहा हूं यह उस महामानव की फोटो है जिनों ने पूरा जीवन अपना समाज के लिए लगाया उन्होंने अपने परिवार को नहीं देखा अपने बीवी बच्चों को नहीं देखा और उन्होंने इतना समाज को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही कठीन परिशानियों को सेहन करते हुए उन्होंने वो काम किया और इस स्टेचू बे लिखा है कि मेरा जीवन संगर सी ही मेरा संदे से है यह इस्टेच्व है बाबा साहब डाक्टर भीमराव अंबेड करके आगे इनी के बरावर में जो दो स्टेच्व है यह है इस्टेच्व बहन कुमारी मायवती जी की जो बहुजन समार पारटी की राष्ट यह अद्यक्ष हैं उनके हातों के अंदर फूल हैं और वह मानव यूग पूरूस जिन्हें कहा जाता है यह हैं बीएसपी के जरमदाता मानवर्शिरी कांशी राम जी यह आप इस्टेशू देख रहे हैं कि यह ऐलीफेंट है हाती का फोटो है और यह जो जहां हाती खड़े हुए हैं यह बहुजन प्रेणा केंद्र है जो शुरू से ही हाती को एक महां दरजा दिया जाता है हिंदुों में गड़िस कहा जाता है और यह एक नहीं अब मैं मैं दूसरे हाती की तरफ चलता हूँ, तीसरा हाती, चोथा हाती, पांचवा हाती और छड़ा हाती, इनकी सभी की कला जो जिसने कला कीरती किये, इसमें कहीं भी कते भी कोई फरक्ट नहीं किया है, इन हातियों के बीच में हाती एक ही बरावर के हैं, एक ही शायड में रखे और इनकी कलाकिर्ती बहुत अच्छी है, दूसरा एक तरफ मनवर कांसी राम जी का फोटो लगा हुआ है, दूसरी तरफ कुमारी मायवती जी का फोटो लिखा हुआ है, इस पूरे इस दिवाल पे जो एक स्थान दिया गया है, और इस स्थान पर लिखा गया है जै भीम, जै बारत, बहुजन प्रेणा केंद्र बहुजन प्रेणा ट्रस्ट द्वारा संचालित बारेगुर द्वारा रकाव गंज रोड नहीं दिल्ली 110001 आई और आगे चलते हैं मैन गीत था, मैन गेट से हम दूसरे गेट की तरफ आ रहे था है है और इस फ््वार社े के अंदर जो कडकाु का एक कलाकारी की है जिसे ऑंधि में कहते लांकार, लांकार का रहा थ म अज़कित उसी तरीके से इस पूरे फुबारे फूलवारी लगी वह ऐई यह देखने के लिए बहुत अच्छी है और चलते है ये गेट नुमर 2 के बरावर में बहन कुमारी मायवती जो बहुजन समाज पायटी की राश्ट्रे अध्यक्ष है दूसरा जो इस्टेचू जिसमें गले के अंदर माला पैने हुए हैं यह हैं BSB के जरमदाता मानवर कांसी राम जी दोनों की फोटो एक साथ में गेट नमबर दो के बरावर में इनका भी जो पहले गेट पे जो फोटो दिखाया वो इस्टेचू दिखाया कि मेरा सिर्फ पल्यमेंट की तरफ आप पल्यमेंट के अंदर दाओ अपने अधिकारों को पा ने के लिए एक बहन जी का है बहन कि जो मास्टर चाबी उसी से सवी ताले खुलते हैं और आपका उधार सुधार उसी से होगा इन सब चीजों को लेके ये कि प्रेणा इस्तल जो बनाया बहुजन समाज पाइटी के लिए और बहुजन समाज के लिए ये एक दर्सन के स्थान भी और प्रेणा देने वाला है कि जो इनके अंदर कुछ ना कुछ खासियत है कि ये बता रहे हैं कि हमारे समाज के साथ में जो हुआ और जब उत्तर प्रदेश के अंदर जब बहुजन समाज समाज इनशानियत के प्रतिक भगवान गौतम बुद्र की जो स्टेचू लगा रखे हैं बहुत सुंधर श्टेचू लगा रखे हैं बहुत अच्छा पत्थर लगा रखा है ऐसे और आगे चलते हैं इस कारेयल ने पर भी बहुँआ लगी हुई है और बहुत ही सुंदर कलाकार ने अपने कलाकरती को दिखाती वન प्रतीमा बनायी है अभी हमना आपको बहुत दिखाया कि मानवार कांशी राम साब का फिर आगे उनका अब हम जब अंदर प्रवेश करेंगे तो प्रवेश करते समय ही ऐलिफेंट की फोटो आपको दिखाई देगी और तस्वीर दिखाई देगी एक तरफ ऐलिफेंट दूसरी तरफ भी एक अब हरी घास है बहुत सुन्दर देखने में लग रही है और इसी तरीक इस तरफ भी हम देखते हैं तो घास जो बड़ी अच्छे है यह जो आप हाती देख रहे हैं हाती के सून्ड के अंदर माला है पैरों के अंदर पीले-पीले फूल है यह फूल कोई बनावटी फूल मैं इन उठाकर देखना हूं तो यह फूल बहुत ऑडिनल है और हाती के पैरों में फूल पड़े हुए हैं और सून्ड के अंदर यह माला है और माला का एक प्रतिक है इसका अभी कोई एक रीजन होता है कि यह माला क्यों हाती के गले के अंदर है दूसी तरह हम यहां चलते पुष्टक रखी हुई है एक टेविल पर पुष्टक रखी हुई है और पुष्टक के अंदर लिखा हुआ है मैं के में पुष्टकों की जो राइटिंग है बोल्यूम नंबर एक बोल्यूम नंबर दो बोल्यूम नंबर तीन और बोल्यूम नंबर चार उसी तरीके से इधर पुष्टकों के बरावर में बहुजन समाज पाइटी की राष्टि अध्यक्ष बहन कुमारी मायवती जी का इस्टेचू बना हुआ है और नीचे लिखा है सुर्य मायवती जी एक मात उत्रा अधिकारी सात में गंबीर मुद्रा में बेठे हुए है बहन कुमारी मायवती जी का इस्टेचू है आप देख रहे हैं और बड़ावर के अंदर पूल आप M में जो मन वर कांशी राम साब के गले के अंदर माला है एक हाथ के अंदर पैन है और पैन एक बहुत पृतिक है